हाई फ्रेंड्स, बेलकम टू मैं चैनल, योग शरीर को स्वस्त रखने में बहुत मदद करता है, आजकल के व्यस दिनने चाहरे हमें जरूरी है कि थोड़ा वक्त हम अपने खुद के लिए निकालें, सुबह के समय अगर रोजाना केवल आदे घंटे का समय शारिट गती कि जिम में जाना लाओ नहीं है या भीड की जगा में जाना लाओ नहीं है, ऐसे में आपको मैं कुछ ऐसे योग असन के बारे में बताऊंगी, जो शरीर को स्वस्त रखने के साथ साथ आपकी इम्मुनिटी सिस्टम को भी मजबूट करने में मदद करेंगे, तो चलिए जा महिलाओं का मासित चक्र भी ठीक रखता है और फेवरों के लिए काफी हद तक फायदे मन्द है, इसके साथ साथ ये शरीर के इम्मुनिटी सिस्टम को भी मजबूट करता है, इस योग असन को करने के लिए पेट के बल सीधा लेब जाए और दोनों हाथों को माथे की नीच यानि आगे हिस्से को बाजों के सहारे उठाए और शरीर को स्ट्रेच करें और लंबी गहरी सांस लें, कुछ सेकिंड इसी अवस्ता में रहने के बाद वापस पेट के बल लेट जाए, इस आसन से आपकी इम्मुनिटी सिस्टम काफी हद तक स्ट्रोंग होती है, दूसरा धनोरासन, इसके लिए सबसे पहले जमीन पर पेट के बल लेट जाए, अब हाथ और पैरों को ऊपर उठाते हुए, हाथों से पैरों को पकले, कोशिश करें कि आप पेट के बल हो जाए और इससे पेट की चर्वी कम करने में जल्दी ही लाप मिनता है, कमरदर्द में अराम के साथ साथ रोग प्रतिरोदक्षमता बढ़ाने में भी काफी हाथ तक कारगार होता है, तीसरा आसन, बाल आसन, जैसा कि नाम से ही पता चलता है, कि इस आसन में बच्चों की तरह पोस बनाना है, और इसके लिए सबसे पहले घुटनों के बल बैट जाए, अब अपने दो प्रतिर को बीमारियों का घर बनाने से रोगता है, वही बाल आसन की मदद से पेट की चर्वी को भी कम किया जा सकता है, तो यह थे कुछ जरूरी आसन, जैसा आपके इम्मुनिटी सिस्ट्रम को काफी हाथ तक स्ट्रोंग कर सकते हैं, उमिद करती हो कि आपको इजान करी अ बाइ बाइ